हेलो स्टूडेंट्स मैं अचली पयाल स्वागत करती हूं आपका आई सीटी वर्चुल क्लास्रूम धहरादून से कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में बहुत बहतर कुछ कर रहे होंगे आज हम बात कर रहे हैं क्लास 10 के साइंस की और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यहां पर प्रशन पेपर हम लोग सॉल्व कर रहे हैं श्रिंकला में 2024 का प्र प्रशन था अधातवे ऑक्सिजन से संइंस्टों कर प्यासा बनाती है तो आपने बोला अधातवे जो होती है या तो अमली ऑक्साइड बना रही है या फिर उदासीन आपके ऑक्साइड बनते हैं तो इसलिए उच्छ होता है क्योंकि वहां पर तिर्व जादा उश्मा दे आपने दिखाया था इलक्रॉन की इलक्रॉन बिंदू से खाशा है या जिसका प्यासाइड और अधिक है तो वह अधिक होगी तो विलियन एं अधिक होगी तो वह आपने दिखाया था इलक्रॉन की इलक्रॉन बिंदू संबचना यह भी आपने बनाई थी यहां पर कार्बनी क्यों होगा आई-उ-पीसी नेम लिखना था वह आपने लिखा था और जेंग की आयन सलफेट के साथ रियाक्शन वह आप लोगों ने देखती है आज के मैं बात करते है इसी का जो सिकिन पाट था आस्विच जल विविद्थ का चालग Food को घुए तो है और यानि अथ्वा में करता है जबकि वर्शा का जल करता है चले, लिखेंगे, आस्वित जल, जल का एक, शुद्रूप होता है, जिसमें किसी भी प्रकार के जिले घुले नहीं होते हैं, इसलिए यह जिद्युत का चालक नहीं है, क्योंकि इसमें आयन नहीं है, तो आयन होने चीए, मुक्ति लेक्ट्रोन होने चीए, विद्युधारा प्रवाइज करने के लिए, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, जबकि वर्षा के जल में लवन तथा अमल गुले रहते हैं, जो आयनो में वियोजित होते हैं, यह हो जाते हैं, सत्था विद्युद का चालन करते हैं, और आप लिख सकते हूं बेकॉस टेस्टेल वाटर क्षाल टेस्ट्ट टक शाप ल॑त्ट टाप्ट छाप बेकॉस टेस्टम पर टेस्ट मिख मैं टेस्ट टो टाप्ट ट्वर बबंद नेख टो लोग देखते हैं नेक्स्ट कोशन आपका है एथिनॉल से एथिनॉइक अमल में परिवर्तन को ऑक्सी करण अभी करिया क्यों कहते हैं ठीक है पहले समझी अभी करण अभी करिया चीसे कहते हैं आपक्सी करण अभी करिया में ओटू का संयोग तथा है एच टू का रास या अभी योग होता है और अभी करिया क्या हो रही है आपके एथिनॉल से एथिनॉइक ऐसे आपका बनना है ठीक है करता है से दीजिए यहां जूड़ रही है ठीजिए यह palette हाइड्र हंट रही है और दो तो क्यों कि एसंगर हो रहा है कि और हाइड्रोजन का होना हो रहा है इसलिए इसको अक्षिकलान अभीव एंगिया कहा जा सकता है एथेनोल से एथेनोईक अमल में परिवर्तन की अभी करिया में O2 का संयूर तथा H2 का खरास होता है अतर इसे अक्सी करण कहा जाता है या इसलिए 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 परिवर्तन हो रही है उस अभी करिया ओके हुआ थाग। कोशन नमबर 24 है आपके पास किसी पदाथ एक्स के विलियन का उपयोग सफेदी करने के लिए पूछता है ठीक है एक पदार्थ का उपयोग किया रहा है जिसे एक्स से डिप्रेजेंट कर रहे है तो किस से किया जाता है आपका कैल्शियम ऑक्साइड ठीक है किस से किया जाता है पदार्थ एक्स की जल के साथ अभिक्रिया का समी करन लिए ठीक है एक्स के विलियन का प्रियोग किया जाता है ठीक है किया जाता है ठीक है उसका नाम कैल्शियम ऑक्साइड ठीक है तूत्र सी ए ओ प्रेला पाटी एक कोशन का कोशन का दूसरा पार्ट क्या कह रहा है आपका पदार्थ एक्स की जल के साथ अभिक्रिया का समी करन लिए ठीक है अब भी करिया कैल्शियम ऑक्साइड प्लस वाटर इससे बनता है कैल्शियम हाइड्रो ऑक्साइड इसको कहा जाता है आपका कैल्शियम हाइड्रो कभी कभी एक और अभी क्रिया आजाते है कि कैल्शियम हाइड्रो ऑक्साइड जो है लाइम वाटर जो है वो अगर कार्बन डाय ऑक्साइड के कॉंटेक्ट में आएगा तो कैल्शियम कार्बोनेट आपको बनाता है क्या कहां मैंने कि यह का हो तो जब ती ओटू से रियक्ट करेगा तो कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर आपका फॉर्म ठीक है कि नेट्ट आपका उश्मा छेपी तथा उश्मा शोशी अभी क्रिया का क्या अर्थ है फुदहारन सहीद समझाएगे यह पार्ट था 24 का जिसके दो थे आपके पार्ट फॉस्टर सेकिंद वह हमने देख लिया अब इसका ख़व क्या था बनता है उश्मा छेपी तथा उश्मा शोशी अभी क्रिया क्या उश्मा छेपी अभी क्रिया में आप लोग क्या बोलते हैं कि जो उश्मा है वह उत्पन हो रही है ऐसी अभी क्रिया जिसमें उत्पाद के साथ पूश्मा निकलती है उश्मा छेपी अभी क्रिया क्या थीक है और उधारण के कमबर्शन की रियांशन जो भी होती है वह उश्मा छेपी अभी क्रिया क्या थीक है जैसे कारवन का जहन होगा तो यहां पर उश्मा निकलेगी ठीक है और दूसरा क्या है उश्मा शोशी अभी क्रिया बताइए क्या होती है एकी अभी क्रिया जिसमें पूश्मा और शोशी तो अभी क्रिया जिसमें पूश्मा के अवश्योशन के बाद उत्पार बनता है चीक है पूश्मा शोशी अब एकरिया कहना थी चीक है जैसे एने सी एल को उश्मा या उजा देंगे तब वो एने पॉजिटिव और जैसे है ने नगेटे में आपका थूप के उसका व्योजित लेगे तब वह आपका 2023 कार्बोनेर का वियोजन जब होता है कैल्चियम औकसाइड और सी ओटू में तो उसमें भी आपको उश्मा देनी पड़ती है तो यह उश्मा शोची अभी करिया क्यों धारन है तो बैसिकली ऊश्मा छेपी के ठीक विपरीत आथ का उश्मा शोची है जहां उश्मा क्षेपी म पर जब उश्मा देंगे तब आपका उच्पाद बनेगा उश्मा शोची में ठीक है कि नेक्स्ट कोशन है आपका क्या होता है जब केवल रसाइन इस समीकरण आपको लिखनी है चूने के पानी में कार्बन डाई ऑक्साइड गैस प्रवाहित की जाती है तिक है ना कार्ब डाइकसाइड गैसे पास्ट इन लाइम वाटर सवीशन क्या होता है बताईए लाइम वाटर सलीशन क्या है आपका अभी तो बनाया था सी एए ओच का होल्टर प्लस उसके साथ कार्बन डाइकसाइड सी ओटू प्रवाइद की जाएगी और आपने क्या बोला कैल्शियां कार्वोनेट प्लस वाटर बनी है उके सुफ रियाक्शन आपको लिखनी है केवल रसाइन समीकरण लिखिए नेक्स है विरंजक चून की तनु हाइड्रोक्लोरिक अमल से क्रिया विरंजक चून क्या है आपका सी एओ ओ सी एल टू सी ए ओ सी एल टू प्लस किसके साथ अब विक्रिया करने है है एच सी एल के साथ क्या बनेगा एच टू बनेगा प्लस एल टू बनेगा टू करने हैं नेक्स्ट आपका एथेनॉल की क्रिया सोडियम धातों से की जाते है एथेनॉल पी टू एच फाइव ओव एच प्लस एने च्या बनेगा बताओ सोडियम इस आपका सोडियम इस अक्साइड बनेगा पी टू एच फाइव ओ एने यहां जूड़ जाएगा प्लस एच टू अलग हो जाएगा क्णू है यहरा ब्याता ब्मालिक लिस्के दोसे दो स्ट्री स्ट्री स्ट्सरियम यहरा ब्क। sam नेक्स्ट आपका इथनायक अमल की इथनॉल से क्रिया किस प्रकार होगे तो इथनॉल कम थी एच थ्री सी ओ ओ ओ एच प्लस किसके साथ अभी क्रिया हो रही है इथनॉल के साथ और क्या बनेगा आपका बताओ कौन सी रियक्शन ही आप एस्ट्रिफिकेशन रियक्शन बनता है इथाए इथनॉल बनता है इस प्रकार भी लिख सकते हैं झाल नेक्स्ट इसी का और में क्या करना आपको खनीज और आयस्ट में आपको क्या करना उन दोलों की परिभाशा वतानी है तो क्सहीं क्या है वे सारे पदार्थ जो धर्तिकी सतके नीचे पाए जा रहे हैं वो धातु हैं या धातु को यॉगिक हैं, उनको खनीज कहा जाता है और IESC क्या हैं, ऐसे खनीज हैं जिनसे असानी से धातु को सस्ते में या कम खर्चे में निकाला जा सकता है, उनको IESC कहा जाता है, और एक statement कि यह सारे जो आईस्क होते हैं लेकिन सारे जो है इसका स्रेंट पार्ट है जो धा तु दो हाथ विस्थापित करती है तथा थो धाइसा नहीं करती है तो आपने कोन करेगा एडरोजन का विस्थापित कर देंगी और तो निचे होंगी वह नहीं करेंगी तो hydrogen से उपर आपकी कौन-कौन सी आती है आपकी जेंक है वहाँ magnesium है आपका aluminium है ठीक है वो विस्थापित कर देंगे hydrogen के नीचे आपका gold है silver है platinum है तो यह सारी विस्थापित नहीं कर पाएंगी तो किनी भी उपर वाले किनी दो धात्वों का नाम लिखिए जैसे मैगनेशियम जो धात्वे जो विस्थापित करती है तो mg हो गया आपका और zn हो ठीक है ना और दो धात्वे जो ऐसा नहीं करती है उनमें आपका AU आ जाएगा और PT आ जाएगा जैसे ठीक है चलिए इस कोशन पेपर में आपके इतने ही कोशन करवाया गया है उसको अच्छे से आप लोग पढ़ लेंगे जितने पॉसिबिलिटी उस टॉपिक से वह आप लोग क्लियर कर लेंगे अभी वी कोई डाउट होगा कोशन होगा तो आने वाले सेशन में आप लोग पूछ लेंगे अपने आने वाले सेशन में एक नए प्रश्ण पत्र के साथ हम लोग आएंगे और तब तक के लिए आई सीटी वर्चुल प्लासरूम से जोड़ने के लिए